रिपब्लिकन नेता निकी हेली अपने गृह राज्य दक्षिण कैरोलिना में रिपब्लिकन पार्टी में राष्ट्रपति की उम्मीदवारी की दावेदारी का चुनाव डोनाल्ड ट्रंप से हार गई हैं। दक्षिण कैरोलिना में ट्रंप से हारने के बाद निकी हेली ने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा, मैं लड़ रही हूं क्योंकि बड़ी संख्या में रिपब्लिकन प्राइमरी वोटरों का कहना है कि वो एक विकल्प चाहते हैं और सत्तर फीसदी अमेरिकी दोबारा ये ट्रंप बाइडेन को आमने सामने नहीं देखना चाहते। ट्रंप की दक्षिण कैरोलिना से जीत उनकी प्राइमरी चुनाव में हुई सबसे बड़ी जीत मानी जा रही है। 2016 से अलग इस बार ट्रंप के सामने यहां की दो बार गवर्नर रह चुकी निकी हेली थीं। यहां के लोगों के बीच वो लोकप्रिय हैं, इसलिए ट्रंप के लिए ये मुश्किल लड़ाई मानी जा रही थी। लेकिन शनिवार को ट्रंप ने 20 परसेंटेज पॉइंट के साथ निकी हेली से ये चुनाव जीत लिया। बीते साल दिसंबर तक हेली सार्वजनिक तौर पर यह कह रही थीं कि वह दक्षिणी कैरोलिना में ट्रंप पर जीत हासिल कर लेंगी, लेकिन जो नतीजे आए हैं उससे निकी हेली के पूरे कैंपेन को ही धक्का लगा है।